subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। आज के इस वीडियो में हम बच्चों में प्रयोग लेने वाले एक suspension के बारे में जानेंगे, जिसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब इसके सिमिलर दवा बच्चे में किसी प्रकार का असर नहीं बताती, और उस दवा का नाम है Colistin suspension, जिसे कोलिस्टिन ड्राई सिरप या कोलिस्टिन ड्रॉप के नाम से भी आप जानते हैं। कोलिस्टिन दवा का जेनरिक नाम है। इस दवा को जिस नाम से हम सभी जानते हैं वह इसकी पॉपुलर brand name है, वह है walamycin suspension. और इस ड्रॉप को हम walamycin के नाम के अलावा भी कई अन्य नामों से खरीद सकते हैं जो इसकी प्रसिद्ध ब्रांड है, जैसे कि Bestomycin suspension, Coligyl suspension, Colate suspension, Colistop suspension और इसके अलावा भी कई अन्य ब्रांड्स अवेलेबल है। और ये जो सभी ब्रांड्स हैं एक ही जगह दूसरी सब्स्टिट्यूट की जा सकती है। ये सभी walamycin का अल्टरनेट है, सब्स्टिट्यूशन है। इसी की पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, जैसे कि इसमें कोलिस्टिन जो दवा है कितने मिलीग्राम मिलाई जाती है, कोलिस्टिन दवा क्या है, कितने रुपए में आपको suspension मिल जाता है, यूजर्स को पूरे विस्तार से क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, बच्चे को कितने मिलीग्राम दिया जाता है पर बॉडी के वेट से, ये सभी बातें इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें जैसे पूरी जानकारी आपको मिल सके। साथ ही चैनल पे पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ वीडियो को लाइक और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Colistin sulphate एक लो मॉलिक्यूलर वेट antibiotic है और इसे पॉलीपेप्टाइड antibiotic क्लास में रखा गया है। यह दवा बैक्टीरिया को मारकर बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करती है, इसी कारण से इसे बैक्टीरियोसाइडल दवा भी कहा जाता है। और Colistin sulphate मुख्य रूप से ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पर इफेक्टिव है। अगर बात करें इसके स्ट्रेंथ की, क्या स्ट्रेंथ में इसके suspension अवेलेबल है, तो ये दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। जो सामान्य स्ट्रेंथ है उसमें 12.5 मिलीग्राम Colistin sulphate प्रति 5 ml की स्ट्रेंथ में, और जो दूसरी स्ट्रेंथ है वो है 25 मिलीग्राम प्रति 5 ml की स्ट्रेंथ में, जिसे हम ds स्ट्रेंथ भी कहते हैं। अगर इसके प्राइस की बात करें, जो सामान्य स्ट्रेंथ है 12.5 मिलीग्राम प्रति 5 ml की, तो ये आपको बत्तीस रुपये से लगाकर पचपन रुपये में 30 ml की suspension मिल जाता है। और अगर ds स्ट्रेंथ की बात करें तो ये सत्तर रुपये से लगाकर नब्बे रुपये की एमआरपी में आपको मिलता है। जो भी आपको ईजिली मिले, जो ब्रांड आपको सस्ती मिले उसे आप खरीद सकते हैं। अगर बात करें इसकी यूजेस की, किन किन बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है, तो जैसा कि antibiotic दवा है और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया द्वारा होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग ली जाती है। इसका मुख्यतः प्रयोग नवजात शिशु infants में तथा बच्चों में चिल्ड्रन में किया जाता है।
उस समय किया जाता है जब बच्चों में इंटेस्टाइन का इन्फेक्शन हो जाता है, जिस कारण से बच्चे में दस्त लगना, जिसे हम डायरिया कहते हैं, ये शुरू हो जाता है। इसका जो मुख्य कारण होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन या कंटामिनेटेड फूड या कंटामिनेटेड पानी पी लेने से, जिस कारण से बच्चों को ज़्यादा दस्त लगती है, पेट में मरोड़ चलते हैं, दस्त के साथ कई बार खून भी आता है और जो दस्त की फ्रीक्वेंसी है बहुत ज़्यादा होती है, बार बार दस्त लगती रहती है। इस स्थिति में इस दवा का प्रयोग किया जाता है और इस दवा का प्रयोग विशेषतः उस समय किया जाता है जब इसके जो सिमिलर medicine है, जो दस्त रोकने की antibiotic दवा है, वह देने पर बच्चे को फ़ायदा नहीं होता है। जैसे कि ओफ्लोक्सासिन ऑर्निडाजोल कॉम्बिनेशन का suspension, ओफ्लोक्सासिन मेट्रोनिडाजोल कॉम्बिनेशन का suspension, वो सभी दे दें फिर भी दस्त नहीं रुक रही है, तो उस स्थिति में Colistin sulphate दवा दी जाती है। और यह दवा इस बीमारी के अलावा यदि किसी बच्चे को यूटीआई यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो गया हो तब भी कुछ डॉक्टर एडवाइज करते हैं। और कई बार इसका प्रयोग न्यूमोनिया, जो लंग्स का इन्फेक्शन है, जिसमें बच्चे को खांसी चलती है, लंग्स जड़ जाते हैं और बुखार भी कई बार आने लग जाता है, तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और दोस्तों यह दवा आपने देखा होगा कि डॉक्टर बहुत ही कम एडवाइज करते हैं, क्योंकि इस दवा का प्रयोग उसी समय लिया जाता है जब इसके सिमिलर दवाइयाँ असर नहीं करती, शुरुआती स्टेज में इसका प्रयोग नहीं लिया जाता। इसका मेन कारण है कि यह दवा बच्चे को नुकसान कर सकती है, हाईली टॉक्सिक होती है, बस इसी कारण से इसका प्रयोग लिमिटेड रूप में लिया जाता है। और, और आपके लिए मेरी सलाह यही होगी, जब सामान्य antibiotic से दस्त नहीं रुके तो उसी स्थिति में इस walamycin suspension का प्रयोग करें। अब बढ़ लेते हैं इसके साइड इफेक्ट की तरफ। यदि किसी बच्चे को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें बच्चे को नोजिया तथा वोमिटिंग, उल्टी मतली जैसा लगना, जो दस्त लग गई थी उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाना, पेट दर्द होना, जीआई अपसेट हो सकता है, मस्कुलर वीकनेस लगना, साथ ही ब्लर विजन, धुंधला दिखाई देना, इस तरह के कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि ऐसे होते तो तुरंत अपने डॉक्टर से मिले जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस suspension की क्या डोज होती है। वैसे तो इस suspension की जो डोज होती है बीमारी के अकॉर्डिंग तथा बच्चे का जो वजन होता है उसके अकॉर्डिंग होती है। यहाँ पे जनरली पर केजी जो बॉडी वेट से डोज दी जाती है उसके बारे में हम जान लेते हैं। यह दवा बच्चे को 5 मिलीग्राम से लगाकर 15 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम प्रतिदिन अलग अलग डिवाइडेड डोज में दी जाती है। इसे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। यदि किसी बच्चे का वजन 10 किलोग्राम है तो उसे 10 किलोग्राम के हिसाब से प्रति किलोग्राम 5 मिलीग्राम दवा दी जाएगी, तो टोटल हो जाएगी 10 multiply five is equal to fifty milligram. पूरे दिन में आपको 50 मिलीग्राम दवा उसे देनी है। और अगर इसे 16 मिलीग्राम प्रति डोज दिया जाए तीन अलग अलग डोज में तो लगभग 50 मिलीग्राम हो जाता है। अब अगर इसको एमएल में काउंट करना हो तो जैसे जो नॉर्मल स्ट्रेंथ की suspension है वो 12.5 मिलीग्राम प्रति 5 एमएल होता है। ध्यान से समझना दोस्तों, तो उसे जब आप 16 मिलीग्राम प्रति डोज करेंगे तो लगभग 1.3 ml या 1.4 ml जब suspension लेंगे तो उसमें 16 मिलीग्राम Colistin sulphate आ जाएगा। और सवा एम एल दिन में तीन बार जब देंगे तो लगभग पचास एम एल की डोज बच्चे को पहुंच जाएगी। तो इस तरह से इसकी डोज का कैलकुलेशन करते हैं और बच्चे को देते हैं। जब डिजीज़ की सीवियरिटी बढ़ती है तो पंद्रह मिलीग्राम तक भी डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग इसकी डोज बढ़ाते, वो डॉक्टर आपको एडवाइस करेंगे, उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको ये दवा देनी है। साथ ही इसके अलावा डॉक्टर कई बार जैसे पेट दर्द की दवा भी देते हैं जब बच्चे का पेट दर्द होता है और बहुत ज़्यादा दस्त लगने के कारण बच्चे में जो इलेक्ट्रोलाइट है उनकी भी कमी हो जाती है, जिस कारण से उसे ओ आर एस भी दिया जाता है। तो ये पूरा ट्रीटमेंट देके बच्चे की दस्त को ठीक किया जाता है, जो आपको डॉक्टर की गाइडेंस पे बच्चे को देनी है। इसी के साथ पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने walamycin suspension के बारे में बता दी है। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।